देवेंद्र पराशर आपको नाम बता रहे हैं जो आज शपथ लेंगे Pushkar Singh Dhami के साथ जो मंत्री बनेंगे।
मीनाक्षी?
आइए एक नजर डाल लेते हैं कैसी होने जा रही है Pushkar Singh Dhami की सरकार। तो uttarakhand के बारहवें सीएम बनेंगे आज Pushkar Singh Dhami और आठ मंत्री जो हैं वो उनके साथ शपथ लेने जा रहे हैं। दूसरी बार शपथ लेंगे Pushkar Singh Dhami. पिछले साल जुलाई में उन्हें मंत्री बनाया गया था और बहुत कम समय था उनके पास, भले उनकी अपनी सीट भी वो हार गए, लेकिन भरोसा उन पर केंद्रीय नेतृत्व का था, उनकी अगुवाई में ये जीत मिली। तो एक बार फिर से उनकी ताजपोशी होने जा रही है। 2012 में पहली बार खटीमा से चुनाव जीते थे Pushkar Singh Dhami, इस बार भी खटीमा से ही लड़े थे।
और बहुत ही क्लोज कॉन्टेस्ट में वो हारे हैं यहाँ से, और उन्हें पहले से इस बात का अंदेशा था, लेकिन फिर भी क्योंकि वो uttarakhand में मुख्यमंत्री पद का चेहरा भी थे, पार्टी ने उनके चेहरे पर चुनाव लड़ा था, इसलिए अपनी सीट बदलना शायद उन्हें उन्हें ये ठीक नहीं लगा। अब हम मंत्रिमंडल की बात कर रहे हैं सौरभ, तो सतपाल महाराज पहला नाम, अनुभवी चेहरा, चौबट्टाखाल सीट से लगातार दूसरी बार चुनाव जीते हैं, मंत्रिमंडल में इनका चेहरा शामिल है।
कैबिनेट मंत्री और इस पिछली बार भी और इस कैबिनेट में भी सबसे वरिष्ठ चेहरा है सतपाल महाराज, जो उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार लोकसभा का चुनाव जीते थे और उसके बाद से लगातार कांग्रेस पार्टी के साथ इनकी एक लंबी इनिंग्स चली और 2014 में इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ हाथ मिलाया, पार्टी ज्वाइन की और उसके बाद से मंत्रिमंडल में रहे हैं।
अच्छा, ये जानकारी भी बड़ी जबरदस्त है। सतपाल महाराज के आध्यात्मिक गुरु के तौर पर भी पहचान है। अगला नाम धन सिंह रावत का, गढ़वाल की श्रीनगर सीट से दूसरी बार आप चुनाव जीते हैं, आप भी मंत्रिमंडल में शामिल होंगे और 2017 में राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार इन्हें सौंपा गया था। अब जिम्मेदारी दी जा रही है। इतिहास और पॉलिटिकल साइंस में पीएचडी की डिग्री है, पढ़े लिखे अनुभवी जी।
ये दोनों नाम जो अभी मीनाक्षी हमने दिखाए हैं, धन सिंह रावत, सतपाल महाराज, ये अभी Pushkar Singh Dhami के नाम से के ऐलान से पहले तक ये भी सीएम पद की दौड़ में शामिल थे, ये दोनों ही चेहरे। और आरएसएस का भी बैकग्राउंड है धन सिंह रावत का, पीएचडी होल्डर है और ये भी इस बार आज शपथ लेने जा रहे हैं, गढ़वाल की श्रीनगर सीट से आते हैं।
इसके बाद अगला नाम गणेश जोशी का, मसूरी सीट से लगातार चौथी बार गणेश जोशी चुनाव जीते हैं, इन्हें भी मंत्रिमंडल में जगह दी जा रही है। राजनीति में आने से पहले आप भारतीय सेना में थे, ये इनका एक प्रोफेशनल बैकग्राउंड रहा है।
Pushkar Singh Dhami के बारे में हमने आपको बताया, उनके जो पिता हैं वो सूबेदार थे, तो वो खुद एक सैनिक बैकग्राउंड से आ रहे हैं। ऐसे ही गणेश जोशी जिनकी हम बात कर रहे हैं, वो खुद पहले सेना में रह चुके हैं। वो uttarakhand में आप जानते हैं हर दूसरे परिवार में आपको कोई ना कोई सदस्य मिलेगा जिसका सेना से कोई ना कोई जुड़ाव रहा होगा।
राम जन्मभूमि आंदोलन में भी आप शामिल रहे हैं। अगला नाम आपको बता दें सौरभ बहुगुणा, युवा चेहरा, uttarakhand की सीट से, आ, मैं ढंग से पढ़ नहीं पा रही, सितारगंज जी।
सितारगंज सीट से चुनाव जीते हैं सौरभ बहुगुणा, विजय बहुगुणा के बेटे हैं और इस बार उनको मंत्री बनाया जाना तय है। विजय बहुगुणा कांग्रेस पार्टी के पुराने नेता थे, बीजेपी में आए, मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उनके बेटे हैं।
और इस बार उनका, उनकी ताजपोशी होनी है मंत्री के तौर पर। सितारगंज सीट से जीत करके आए हैं विधायक, 2017 में भी जीते थे, सितारगंज की सीट से ही उस वक्त भी लड़े थे। तो IndiaTV आपको बता रहा है Pushkar Singh Dhami की कैबिनेट में, उनके मंत्रिमंडल में कौन-कौन से चेहरे होंगे जो आज कम से कम शपथ लेंगे।
पॉलिटिकल बैकग्राउंड रहा जी। पार्टी का फीमेल चेहरा चेहरा रेखा आर्य अल्मोड़ा की सोमेश्वर सीट से आपने चुनाव जीता। रेखा आर्य को भी मंत्रिमंडल में जगह दी जा रही है। 2017 में भी सोमेश्वर सीट से ही रेखा आर्य ने चुनाव जीता था। उत्तराखंड में कैबिनेट मंत्री की जिम्मेदारी निभा चुकी हैं। इस बार फिर से इन्हें मंत्रिमंडल में जगह दी जा रही है। अल्मोड़ा की सोमेश्वर सीट से चुनाव जीतने के बाद अब धामी मंत्रिमंडल में रेखा आर्य की जगह। देवेंद्र पराशर लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हम मंत्रिमंडल के, अब तो हम ये कह सकते हैं देवेंद्र के संभावित चेहरे नहीं बल्कि ये यही चेहरे होंगे। जब इन चेहरों की स्क्रीनिंग की गई, इन पर चर्चा की गई, तो किन किन बातों पर ध्यान रखा गया, केंद्र की ओर से क्या गाइडलाइंस थी और धामी की अपनी प्रेफरेंसेस क्या थी?
और देखिए, सबसे पहली बात तो ये बताया गया था कि मंत्रिमंडल का स्वरूप ऐसा होना चाहिए जिसमें आपको फ्रेशनेस दिखे और कोई नई ऊर्जा दिखे, ताकि उत्तराखंड की सरकार ने जिस प्रकार से मैंडेट दिया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तराखंड को लेकर जिन प्रकार की योजनाओं को चलाते हैं, विकास योजनाओं को, उसे लेकर जिस प्रकार का सपोर्ट दिया है, ये मंत्रिमंडल ऐसा होना चाहिए कि उस स्कीम्स को, उन योजनाओं को डबल इंजन की सरकार के तहत और ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ाए। और उसमें सबसे बड़ी बात ये थी कि अनुभवी और युवा इन दोनों का सामंजस्य बिठाना था और ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था। जैसे जिन नामों को ड्रॉप करने के बाद हम लोग कह रहे हैं, आप अंदाजा लगाइए कि उत्तराखंड के पॉलिटिक्स में ये सारे नाम बहुत ज़्यादा चर्चा में रहते हैं और उनमें से चार पांच नाम जैसे ऐसे ड्रॉप किए गए हैं जो कि निश्चित तौर पर एक बड़ा सरप्राइज के तौर पर बहुत सारे लोगों को लगेगा। लेकिन उस वो सरप्राइज इस लिहाज से सरप्राइज नहीं रहा पार्टी की रणनीति के लिहाज से कि पार्टी को, पार्टी सोच समझ के काम कर रही थी कि अब अपने युवा चेहरा को भी आपको आगे लाना है और ये वैसे चेहरा को आगे लाना है जो कि भविष्य में भी उत्तराखंड के विकास को लेकर अपना योगदान दे सके। ऐसे में Pushkar Singh Dhami जो कि मुख्यमंत्री हैं, जब ये गाइडलाइन मिला तो जाहिर तौर पर उनके सामने एक बड़ा चैलेंज था कि कैसे बाकी सारे विधायकों को वो संतुष्ट कर सके। अगर सैंतालीस विधायक उनके पास हैं तो जाहिर तौर पर एक आसान काम नहीं था कि उन सैंतालीस विधायकों में से आठ लोगों को चुनना। हालांकि ग्यारह मंत्री हो सकते हैं, लेकिन वो स्पेस अभी खाली रखा जा रहा है, आगे जाकर हो सकता है विस्तार हो। तो फिलहाल जिन आठ नामों को तय किया गया, उन आठ नामों को तय करना इतना आसान काम नहीं था, लेकिन जो पार्टी के शीर्ष स्तर से जो गाइडलाइन दिया गया था, पिछली सरकार में जिन मंत्रियों का जैसा परफॉर्मेंस रहा था, आगे जिस प्रकार की उम्मीद थी, जहां फ्रेशनेस की उम्मीद थी, तो उन सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है। मीनाक्षी,
अच्छा देवेंद्र, ये भी बताइएगा कि Pushkar Singh Dhami का जब नाम मुख्यमंत्री के तौर पर पिछले साल आया था तब भी लोगों को हैरानी हुई थी। उसकी एक बहुत बड़ी वजह है उनकी उम्र, बड़े युवा नेता हैं, छियालीस साल उनकी उम्र है और वहां तो पूर्व मुख्यमंत्रियों की पूरी फौज बैठी है उत्तराखंड के अंदर। तो ये बताएं कि वो जो उनका छह सात महीने का कार्यकाल रहा उसमें उन्होंने इसको कैसे बैलेंस किया?
अब सबसे पहली बात सौरभ ये है कि उनके पिछले कार्यकाल को अगर आप देखें तो बहुत बोल्ड फैसले उन्होंने लिए थे। और बोल्ड फैसले इस लिहाज से कि उनकी अपनी पार्टी की सरकार और मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने जिन फैसलों को लिया था उन फैसलों को पलटना, चाहे नौकरशाही के स्तर पे हो या योजनाओं के स्तर पे हो या मंदिर बोर्ड का, देवस्थानम बोर्ड का आपको ध्यान होगा, तो ये सारे फैसले वैसे थे जिन जिनमें बहुत ज़्यादा बोल्डनेस की दरकार थी, क्योंकि आप अपनी ही सरकार के, अपनी ही पार्टी के लिए गए फैसले को बदल रहे थे। वो इसलिए बदल रहे थे क्योंकि जनता में उसका रिएक्शन आ रहा था और वहाँ पर बदलना ज़रूरी था। जाहिर तौर पर शीर्ष स्तर से Pushkar Singh Dhami को जब पिछली बार ही कमान दी गई थी तो उन्हें यह बताया गया था कि जन भावना के अनुरूप फैसला करने से आप हिचके नहीं। हालांकि Pushkar Singh Dhami को उसका खामियाजा भी निश्चित तौर पर एक हद तक ये भुगतना पड़ा होगा कि पार्टी के कुछ नेता उनसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए। खासतौर पर यह कहा जाता है सौरभ कि त्रिवेंद्र सिंह रावत तो इन सारी बातों से बहुत ज़्यादा खफा हुए थे और इतने खफा हुए थे कि इस बार भी Pushkar Singh Dhami को सीएम ना बनना बनने दिया जाए, इसके लिए दिल्ली में बताया जा रहा था कि वो कई सारे नेताओं से मिलकर अपनी बात रख रहे थे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Pushkar Singh Dhami के लिए वो एक मुश्किल बड़ा कदम रहा होगा उन सारे फैसलों को लेना। लेकिन उन्हें पता होगा कि पार्टी के नेतृत्व ने इसीलिए उनके ऊपर भरोसा जताया है कि वो बोल्ड फैसले ले सकेंगे। उन फैसलों को वो लिया, शायद यही सबसे बड़ी वजह रही होगी कि एक बार फिर से खटीमा से चुनाव हारने के बावजूद पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने और अधिकांश विधायकों ने, तकरीबन 40 विधायकों ने पार्टी के आला नेताओं को अपना फीडबैक दिया था कि वो Pushkar Singh Dhami को एक बार फिर से मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं। उनकी जो दूसरी खासियत रही वो ये कि पार्टी संगठन के जब भी लोग उनसे मिलते थे या पार्टी के विधायक जब मिलते थे तो वो उनके साथ बहुत सहजता से कम्युनिकेट करते थे। किसी का कोई काम हुआ, अपने क्षेत्र को लेकर कोई बात कहनी हो तो बहुत सहजता के साथ, और बहुत सारे फैसले हमें ये बताया गया, विधायकों ने यह कहा था कि उन्होंने ऑन द स्पॉट फैसले लिए, यानी कि विधायक जब अपना एप्लीकेशन लेकर गए थे तो वहीं पर उन्होंने उसकी मंजूरी दी और संबंधित अधिकारी को निर्देश दे दिया निर्देश दे दिया था। जाहिर तौर पर इससे पार्टी संगठन के भीतर बहुत ज़्यादा सकारात्मक माहौल बनता है। अगर पार्टी को या संगठन के लोगों को ये लगे, विधायकों को ये लगे या पार्टी संगठन के पदाधिकारियों को ये लगे कि उनकी सरकार है फिर भी उनकी नहीं सुनी जा रही है, जिन जनता की मांगों को लेकर वो जा रहे हैं सरकार उनकी नहीं सुन रही है, तो वहाँ पर फिर संगठन निष्क्रिय होने लगता है, निराशा होने लगती है संगठन में, जो कि पिछली बार कहा गया था कि uttarakhand BJP समस्या से जूझ रही है।
जी
लेकिन जब Pushkar Singh Dhami बने मुख्यमंत्री तो जाहिर तौर पर इन सारे फैक्टर्स को उन्होंने न्यूट्रलाइज करने की कोशिश की अपनी सहजता के साथ। और अब इस बार जब वो मुख्यमंत्री पद के तौर पे आज शपथ लेंगे और ये मंत्रिमंडल जो बना रहे हैं, जाहिर तौर पे वहाँ के संगठन के या वहाँ के लोगों की यही उम्मीद रहेगी कि उसी मोमेंटम को बरकरार रखें। सौरभ।
जी बिल्कुल, और एक बार फिर बता दें, IndiaTV और हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पराशर ने आपके लिए एक कंफर्म लिस्ट बताई है। आठ मंत्री शपथ लेने जा रहे हैं, उनके नाम आ, आपके सामने IndiaTV ने रखे और ये जानकारी एक्सक्लूसिव IndiaTV के पास है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।